स्वागत है mubh media में आपके साथ मैं हूं रश्मि शर्मा। गर्मी का मौसम यानी पसीना, आलस, दिन भर की सुस्ती, खाने पीने का दिल न करना और पानी से खास लगाव। जी हाँ, इसके अलावा सेहत से जुड़ी छोटी मोटी समस्याएं तो इन दिनों बेहद आम हैं। इन सभी से बचने के लिए जरूरी है चुस्ती फुर्ती बनाए रखना और दिनचर्या में कुछ बदलाव भी। तो आज हम आपको बताएंगे ऐसे ही कुछ जरूरी टिप्स जो गर्मी की परेशानियों से आपको राहत देंगे। सबसे पहले गर्मी से बचने के लिए जो उपाय है वो है धूप से बचना। जी हाँ, गर्मी में सबसे महत्वपूर्ण और पहला टिप्स तो यही है कि आप धूप में निकलते वक्त सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे के बीच धूप में जाने से बचें। अगर बाहर जाना पड़े तो शरीर को पूरी तरह से ढककर कच्चा प्याज साथ में रखकर ही बाहर निकलें। कैप, सनग्लास और सनस्क्रीन का इस्तेमाल जरूर करें। दूसरा टिप्स है कि पेय पदार्थ जरूर लें। गर्मी के मौसम में ठोस आहार की बजाय तरल पेय पदार्थ जैसे ठंडा पानी, नींबू पानी, नींबू शिकंजी, शरबत, कैरी का पना, फलों का रस, छाछ, लस्सी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लें। इनसे शरीर में तरावट बनी रहेगी और ऊर्जा का स्तर भी बना रहेगा। तीसरा टिप्स है कि ठंडी तासीर वाली वस्तुएं लें। गर्मी के दुष्परिणामों से बचने के लिए ठंडी तासीर के खाद्य पदार्थों का सेवन करें। बेल का शरबत, केरी का पना, आंवला, कच्चे प्याज को भोजन में शामिल करें। खाद्य पदार्थ को गर्म ठंडे के आधार पर नहीं बल्कि तासीर के आधार पर पहचानें, जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक और बर्फ का गोला। ठंडा होने पर भी शरीर को गर्मी बढ़ाते हैं। चौथा टिप्स है हल्के फुल्के कपड़े पहनना। गर्मी में कूल रहने के लिए आप हल्के रंग के कपड़ों का उपयोग करें। हल्के रंग आंखों को ठंडक पहुंचाता है। इस मौसम में कॉटन, शिफॉन, जॉर्जेट, क्रेप जैसे पतले और हल्के कपड़े पहनें जिनमें हवा आसानी से जा सके। पांचवा है कि ताज़ा और सुपाच्य भोजन सेवन में रखें। हल्का, ताज़ा और जल्दी पचने वाला भोजन करें। भूख से कम खाएं और पानी ज़्यादा पिएं। रसीले फल जैसे तरबूज, आम, संतरा, अंगूर, खरबूज आदि से पेट भी भरेगा और ये शरीर में पानी की पूर्ति भी करेंगे।
सिक्स टिप है कि शारीरिक श्रम करें। जी हाँ, गर्मियों में बहुत ज़्यादा शारीरिक श्रम से पसीने के रूप में पानी और मिनरल्स अधिक मात्रा में उत्सर्जित होते हैं। इससे शरीर में पानी और खनिज लवणों की कमी हो जाती है। ऐसी स्थिति में चयापचय दरें प्रभावित होती हैं। सातवां टिप्स है कि अपनी नींद पूरी करें। जी हाँ, गर्मियों में नींद पर्याप्त मात्रा में और गहरी नींद होती, इससे थकान बनी रहती है जो अनावश्यक चिड़चिड़ाहट को जन्म देती है। इसीलिए जब भी आराम की जरूरत महसूस हो, सब काम छोड़कर आराम करें। नींद सबसे आवश्यक है। आठवां टिप्स है कि व्यायाम पर ध्यान दें। गर्मी और उमस में किया गया थोड़ा सा वर्कआउट शरीर को थका देता है, लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि एक्सरसाइज छोड़ दें। हल्के व्यायाम, आसान, ध्यान, योग, प्राणायाम को अपनाएं या फिर सुबह शाम घूमकर भी व्यायाम की पूर्ति की जा सकती है। नाइन टिप्स है कि प्रकृति से ठंडक लें। जी हाँ, सबसे महत्वपूर्ण, सुबह जल्दी उठकर और शाम को टहलते हुए आप प्रकृति की ठंडक को महसूस कीजिए। पौधों को पानी पिलाएं, हरी घास पर नंगे पैर चलें, रंग बिरंगे फूलों को निहारें, शुद्ध और खुली हवा में गहरी सांस लें। इसके अलावा गर्मी में प्राकृतिक स्थानों पर घूमने जाएं। दसवां टिप्स है कि जब भी गर्मी में कहीं बाहर जाएं, ठंडा पानी पीकर निकलें। जी हाँ, घर आने के बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से धोएं या फिर अपनी स्किन पर बर्फ की मसाज करें। इससे आप काफ़ी तरोताज़ा महसूस करेंगे। इन 10 टिप्स को आप अपने जीवन में अपनाकर तो देखिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। और हाँ, अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी। शुक्रिया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.